XUV 300 का फाइनली लीक्ड हो चुका है यहाँ पे लॉन्च डेट, और क्या कुछ नया आने वाला है इसके अंदर, वो भी interior कुछ चीज़ें जो चेंज होने वाली है, जो कि हमें लीक्स के अंदर पता चल रहा था, उनसे काफ़ी चेंज है वो देखने के लिए मिलने वाला है। तो वीडियो के अंदर एंड तक बने रहना, सारा कुछ बताने वाला हूँ वीडियो में कि क्या कुछ देखने के लिए मिलने वाला है नई XUV 300 facelift के अंदर। सबसे पहले देखो यहाँ पे जो गाड़ी के अंदर हमें बाहर से चेंजेस देखने को मिलते हैं। यहाँ पे देखो कई गाड़ियों के साथ में यहाँ पे टेस्टिंगें चल रही है। थार के अलग अलग वेरिएंट्स के साथ में ये गाड़ी टेस्टिंग है वो करी जा रही है। इनके साथ ये क्यों टेस्ट करी जा रही है, देखो इसका रीज़न मेनली ये है कि गाड़ी की जो ऑफ रोडिंग की कैपेबिलिटी है और साथ ही साथ जो हिल के अंदर हिल एरिया में ये गाड़ी किस तरह से अच्छा परफॉर्म कर सके, इसलिए थार 4x4 के साथ इसे टेस्ट है वो किया जा रहा है। मतलब गाड़ी को एक तरीके से ना अच्छी तरीके से परखा जा रहा है कि गाड़ी हिल एरिया में है या अलग अलग जगह पे किस तरह से अच्छा परफॉर्म है वो करके दिखाए, तो गाड़ी को उसी लेवल का जो स्ट्रक्चर गाड़ी का तैयार है वो किया गया है। दूसरी एक और यहाँ से सबसे बढ़िया चीज़ जो इस गाड़ी को बनाती है वो है गाड़ी का फुल्ली फ्रंट फेसिया और interior गाड़ी का, और साथ ही साथ रियर डिज़ाइन पूरा चेंज हो चुका है। यहाँ पे ट्रैकिंग व्हील का स्पेशल thanks, तो वीडियो उनकी क्रेडिट है उनका चला जाता है। फ्रंट से आप देखो ग्रिल का डिज़ाइन किस तरह का है, सी शेप के अंदर DRLs मिलते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन जो डिज़ाइन वो गाड़ी का देखने के लिए मिलता है। एक एग्रेसिव लुक है फ्रंट से देखने के लिए लगता है गाड़ी का, और लुक्स के मामले में काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है जो गाड़ी का लुक्स हमें देखने के लिए मिलते हैं। रियर से देखो, रियर प्रोफाइल आपको दिल छू लेगी गाड़ी का। रियर प्रोफाइल से जो कनेक्टेड आपकी टेल लाइट्स हैं वो देखने के लिए मिलती है। रूफ रेल्स हो गए गाड़ी के अंदर, 360 डिग्री कैमरा मिलता है और साथ ही साथ इसमें बड़ा सनरूफ है वो ऑफर करा जाएगा। अभी तक दूसरे ब्रांड जो इस सेगमेंट की गाड़ियां हैं वो अभी तक इन चीज़ों को कैप्चर नहीं कर पाई थी, उनमें सनरूफ तो छोटा ही मिलता है, तो इसलिए गाड़ी के अंदर कुछ कुछ चीज़ें चेंज करने के लिए ये चीज़ें यहाँ पे इसके अंदर चेंज है वो करी जा रही है। बम्पर काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टियस बम्पर इस गाड़ी का बनाया गया है। अभी मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊँगा कि किस तरीके के जो इसके स्ट्रक्चर है वो प्रॉपर तरीके से देखने के लिए मिलेंगे, तो उसके लिए सब्सक्राइब करके रख लो ज़रूर से बॉबी जी चैनल को। और लुक्स देखो भाई, कनेक्टेड आपकी जो टेल लाइट मिलती है ना सी शेप के अंदर और राउंड से जो घूम के आती है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है जो देखने के लिए मिलती है ये गाड़ी। इसका रोड प्रेजेंस भी मैंने एक वीडियो बनाई थी रोड प्रेजेंस के ऊपर, अगर आपको देखनी हो जाके विजिट कर सकते हो चैनल पे। रोड प्रेजेंस देखो किस तरह का गाड़ी का होने वाला है, तो लुक्स के मामले में रोड प्रेजेंस पे काफ़ी ज़्यादा दबदबा है वो रहने वाला है इस XUV 300 facelift का।
और क्या क्या चीज़ें हैं जो चेंजेस मिलेंगे interior के अंदर। चलो इसका एक मैं फ्रेश लुक है जो आपको बाहर से दिखाई देता हूँ किस तरह की जो गाड़ी एक्चुअल में देखने के लिए मिलती है। जो रेंडर बनाया है ये 99% बिल्कुल आपको गाड़ी वैसे ही देखने के लिए मिलेगी। दिखा दूँ तो लाइक कर दो जल्दी से, मैं दिखाई देता हूँ, या सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो। मैं आपको पूरा रेंडर दिखाता हूँ किस तरीके की जो गाड़ी एक्चुअल से हमें या एक्चुअल में जो क्या कुछ देखने के लिए मिलेगा वो मिलने वाली है। वैसे देखो गाड़ी लॉन्च जल्दी हो जाएगी। भारत मोबिलिटी शो के अंदर भी ये शोकेस इसी वजह से नहीं करी थी ताकि आपको जो लुक्स हैं वो समझ में ना आ जाए गाड़ी के क्या कुछ रहने वाले हैं, नहीं तो भाई वहीं से वायरल जो हो जाती पूरी कार। नाइट लुक्स देख लो, नाइट में कुछ इस तरह की होने वाली है। और interior गाड़ी का जो चेंज है सबसे बड़ा इंफोटेनमेंट, आपके बड़ा इंफोटेनमेंट वो कर दिया गया है। डुअल टोन के अंदर इस गाड़ी का interior है वो कर दिया गया है। और बाहर से लुक्स देखो तो नाइट में कुछ इस तरह के जो LED headlights है वो भी ऑफर कर देती है गाड़ी, तो काफ़ी बढ़िया है। आप देखो यहाँ पे रोड प्रेजेंस पे ये किस तरह की गाड़ी लगेगी, इसका एक 99.9% बोल सकते हो ये रेंडर एक्चुअल में ऐसी ही जो गाड़ी हमें फ्रंट से देखने के लिए मिलेगी। काफ़ी एग्रेसिव लुक के साथ में जो गाड़ी का लुक है। और अलॉय व्हील्स देख सकते हो तो लुक्स एकदम ना चेंज कर दिए गए हैं। ऊपर की तरफ आपको डुअल टोन के अंदर जो गाड़ी है वो ऑफर कराई जाएगी और नया कलर भी इसके अंदर एक देखने के लिए मिलेगा आपको। नया कलर कौन सा मिलेगा उसके लिए तो देखो आपको चैनल सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा ताकि मैं आने वाले वीडियोस में आपको दिखा सकूं। नया कलर इसके अंदर आने वाला है और जल्दी मैं बताऊंगा कि कौन सा इस गाड़ी के अंदर नया कलर आने वाला है। यहाँ पे राइडर सुगू का स्पेशल thanks. यहाँ पे अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आप इनोवा देख सकते हो। इनोवा जितनी ही ये ह्यूज है वो लग रही है गाड़ी और देखने में उतनी की हाइट की ये गाड़ी है जो होने वाली है। तो आप उससे समझ सकते हो यहाँ पे कि गाड़ी के जो रोड प्रेजेंस है वो किस लेवल की होने वाली है, रोड प्रेजेंस पे किस तरह की जो गाड़ी होने वाली है। interior की एक हल्की सी यहाँ से झलक दिखाए तो interior पे कुछ इस तरह की होने वाली है गाड़ी, डुअल टोन के अंदर मिलेगी। पीछे की तरफ भी एसी वेंट, सनरूफ, साथ ही साथ यहाँ पे एडास जैसे फीचर्स हैं वो मिलने वाले हैं। 360 डिग्री कैमरा हो गया गाड़ी के अंदर। और यहाँ पे इंफोटेनमेंट के अंदर जो आपकी स्टीयरिंग व्हील है वो यहाँ पे स्कॉर्पियो एन की जो आपको मिलने वाली है। और फीचर्स काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर सेफ्टी फीचर्स हैं वो मिलने वाले हैं। रियर से देखो गाड़ी के लुक्स हैं, क्लोज़र लुक्स हैं, एक्सक्लूसिव क्लोज़र लुक्स हैं, इस तरह के देखने के लिए मिलते हैं। तो राइडर सुगू का स्पेशल thanks. इस तरह की जो लुक्स हैं वो गाड़ी की होने वाली है। वाइपर है वो आपको मिलता है, छोटू सा है पर मिलता है। तो देख लो भाई गाड़ी काफ़ी ज़्यादा कमाल की जो लुक्स के साथ में आती है। पीछे की तरफ आप देख सकते हो हेडरेस्ट आपको देखने के लिए मिलते हैं, एडजस्टेबल नहीं है, फिक्स मिलेंगे, लेकिन आगे वाले आपको एडजस्टेबल वो देखने के लिए मिलते हैं। पीछे के लुक्स देखें तो यहाँ पे एक शेप है वो पीछे से एंड टू एंड तक जाती है, जो आपकी टेल लाइट्स तक जाती है। तो इसके अंदर जो जगह जगह एजिस का है वो काफ़ी यूज़ है वो करा गया है, ताकि गाड़ी के जो लुक्स हैं और ज़्यादा इन्हेंस हो सके। ऊपर जैसे रूफ रेल्स हो गए, शार्क फिन एंटीना मिलता तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता। अभी तक किसी भी गाड़ी के अंदर मैंने नहीं देखा कि शार्क फिन एंटीना मिल रहा है, लेकिन अगर होता तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता। अब यहाँ पे देखो बॉनेट हुड देखो दोनों गाड़ियों के कितना ज़्यादा ह्यूज है वो ऊंचा लग रहा है इसका। तो लुक्स के मामले में और जो काफ़ी स्पोर्टी है वो लुक है वो प्रोवाइड करवा रही है यहाँ पे महिंद्रा इस कार के अंदर। तो आपको उसी लेवल की जो टेस्टिंग है इसके अंदर देखने के लिए मिल रही है। इंजन की बात करें तो इंजन इसके अंदर सेम आपको जो इंजन ऑप्शन है वो ही देखने के लिए मिलेंगे। अभी तो एज सच कोई पता नहीं चला कि गाड़ी के अंदर क्या कुछ चेंज कर रहे हैं। हालांकि देखो इंजन के अंदर जो पुराने वेरिएंट्स हैं उनसे तो कुछ ना कुछ चीज़ें हैं जो चेंज करी जाएंगी, ट्वीक करे जाएंगे, ताकि इसके जो BHP पे थोड़ा सा फ़र्क पड़े और थोड़ा सा जो टॉर्क है वो एक्स्ट्रा रखा जाएगा गाड़ी के अंदर, डीजल और पेट्रोल के अंदर। CNG का भी अता पता नहीं है दूर तक, और साथ ही साथ ये EV variant के अंदर भी आपको नहीं मिलने वाली है, क्योंकि EV range है जो महिंद्रा आपके प्लान, जो महिंद्रा का प्लान है वो अलग से ही जो गाड़ियों को उतारने वाला है। और इस तरह के जो रोड प्रेजेंस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है वो गाड़ी की रहनी है। प्राइस की बात करें तो प्राइस लगभग आपको 40,000 रुपये एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा बेस वेरिएंट का। जो भी करंट की गाड़ियाँ जो चल रही हैं, आप प्राइस जाके गूगल चेक कर सकते हो गूगल पे, क्योंकि प्राइस जो गाड़ी का होगा वो उसी हिसाब से रखा जाएगा जो अभी मार्केट के हिसाब से जो प्राइस चल रहा है हमारी XUV 300 होगा करंट वाली का, तो उसी हिसाब से बेस वेरिएंट पे। और साथ ही साथ कंपटीशन को ध्यान पे रखते हुए जैसे नेक्सॉन हो गई और दूसरी गाड़ियाँ हो गई हैं, तो उनको भी कंपटीशन में थोड़ा ध्यान रखते हुए भी इसका जो प्राइस है वो उसी हिसाब से जो लॉन्च करने वाला है महिंद्रा। एक और सबसे बढ़िया चीज़ बताते हैं अब कि इस गाड़ी का लॉन्च है वो कब होने वाला है। देखो बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये अगस्त में ही होगी, जो कि मेरा भी मानना यही है, क्योंकि महिंद्रा अगस्त में ही गाड़ियाँ जो लॉन्च करता है। दूसरी एक चीज़ ये भी है कि थार 5 डोर का भी लॉन्च होना है, तो दोनों लॉन्च वो एक साथ कैसे मैनेज करेंगे। मेरे हिसाब से तो जो 15 अगस्त के नियर अबाउट ये गाड़ी है जो लॉन्च करी जाएगी, और 15 अगस्त को थार है आपकी फायर जो 5 डोर है वो करी जाएगी, क्योंकि उसके दो वेरिएंट्स आपको देखने के लिए मिलते हैं, 4x2 और 4x4 दोनों ही। तो इसलिए I think इनके जो लॉन्च है, लॉन्च इवेंट आगे पीछे थोड़े रखे जाएंगे, एक ही दिन ये लॉन्च इवेंट नहीं हो पाएगा। और मतलब अगस्त में ही I think ये दोनों गाड़ियाँ हैं लॉन्च होने वाली हैं। और काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो लगता है मेरे को देख के भाई, अपने इंडियन ब्रांड्स इतने ज़्यादा अच्छे तरक्कियाँ जो कर रहे हैं और अपने फेसलिफ्ट को इतना अच्छा बेहतरीन और रिफाइनमेंट के साथ जो लेके आ रहे हैं। तो आपका क्या मानना है इस पे, क्या वो अच्छा काम कर रहे हैं अपनी जो इंडियन मोबिलिटी जो भी गाड़ियाँ जितनी भी आप देखने के लिए मिली है अभी नई नई टेक्नोलॉजी के साथ में आ रही हैं, तो क्या आपको लगता है कि बेहतरीन काम हो रहा है? तो अगर लगता है तो कमेंट ज़रूर करें, अगर नहीं लगता है तो फिर भी कमेंट करके बताएं क्यों नहीं लगता है। तो यही था गाइस कुछ आज की वीडियो के अंदर XUV300 facelift के एक्सक्लूसिव लुक्स किस तरह की लगी गाड़ी। और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक ज़रूर करना, इस चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके जरूर जाना। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ओके टाटा बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।